Hello दोस्तों, आप सभी के ढेर सारे कमेंट्स ने मुझे pharmacy के टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो बनाने में मजबूर ही कर दिया। दोस्तों, आज की स्पेशल वीडियो में मैं आप सभी को डिटेल में बताऊंगा कि pharmacy क्या होती है, pharmacy में स्कोप कितना है, pharmacist का काम क्या होता है, pharmacist बनने के लिए कौन सा कोर्स करना पड़ता है, क्या एजुकेशन लेना पड़ता है, इस कोर्स को करने के लिए कितनी फीस आती है, pharmacist बनने के लिए कौन कौन सी स्किल्स की रिक्वायरमेंट होगी, pharmacist बनने के बाद आप कहाँ कहाँ पर जॉब कर सकते हो, pharmacist बनने के बाद आप कौन कौन से बिजनेस कर सकते हो। और दोस्तों एंड में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि pharmacist बनने के बाद आपको कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। तो चलो दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं pharmacy career के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि pharmacy क्या होती है, pharmacist में career स्कोप कितना है और pharmacist बनने के बाद आप कौन-कौन से बिजनेस कर सकते हो। दोस्तों, pharmacist एक ऐसा सेक्टर है जिसमें रोजगार के अवसर कभी कम नहीं होंगे, बल्कि आने वाले दिनों में pharmacist की और डिमांड बढ़ेगी और इसके रोजगार के ऑप्शंस भी निकल के आएंगे। Pharmacist हेल्थ केयर के सेक्टर का एक अहम पार्ट है, इसलिए यहाँ पर career स्कोप काफी अच्छा है। दोस्तों, pharmacy मेडिकल के क्षेत्र का एक प्रोफेशनल कोर्स है और इस कोर्स को पीसीआई यानी pharmacy काउंसिलिंग ऑफ इंडिया के द्वारा रेगुलेट किया जाता है। Pharmacy हेल्थ साइंस से जुड़ा हुआ एक ऐसा ब्रांच है जिसके अंदर आपको मेडिसिन के प्रिपरेशन और कंपाउंडिंग और डिस्पेंसिंग के बारे में पढ़ाया जाता है। इस कोर्स के अंदर आपको हर एक मेडिसिन के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाती है कि ये मेडिसिन खाने के बाद ये आपके बॉडी के अंदर किस प्रकार से रिएक्ट करती है, इसके क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं और कोई भी मेडिसिन आपके बॉडी के अंदर कैसे काम करता है, इन सभी के बारे में आपको इस कोर्स के अंदर सब कुछ सिखाया जाता है। अभी दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि एक pharmacist का काम क्या होता है। दोस्तों, pharmacist को केमिस्ट भी कहा जाता है। दोस्तों, एक केमिस्ट या फिर एक pharmacist का काम ये होता है कि डॉक्टर के द्वारा लिखे गए दवाइयों को केमिस्ट को सही से पढ़ना होता है और उस पेशेंट को देना होता है जिसको उसकी जरूरत है। तो दोस्तों, एक जो केमिस्ट होता है वो किसी भी गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर एज अ केमिस्ट का काम कर सकता है या फिर दोस्तों वो खुद का बिजनेस भी स्टार्ट कर सकता है। आपने दोस्तों अपने शहर में या फिर आसपास तमाम मेडिकल स्टोर्स की दुकानें देखी होगी और आपको पता ही होगा कि मेडिकल स्टोर काफी ज्यादा पैसा कमाते हैं क्योंकि यहाँ पर मार्जिन लेवल काफी अच्छा और बड़ा मिलता है। तो अभी दोस्तों ये सवाल आता है कि एक pharmacist कैसे बने, क्या कोई भी व्यक्ति मेडिकल स्टोर ओपन कर सकता है? जी नहीं दोस्तों, मेडिकल स्टोर ओपन करने के लिए आपके पास मेडिकल का लाइसेंस होना चाहिए और मेडिकल लाइसेंस उसी व्यक्ति को दिया जाता है जिसके पास pharmacist की डिग्री हो और सरकार मान्य उसके पास एक लाइसेंस हो।
अभी दोस्तों हम लोग डिटेल में जान लेते हैं कि pharmacist kaise bane. दोस्तों मैं आप सभी को बता देता हूं कि आप टेंथ के बाद डायरेक्ट डिप्लोमा कोर्स नहीं कर सकते। Pharmacist बनने के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना ही है और ट्वेल्थ में आपके पास साइंस की स्ट्रीम होनी चाहिए और उस स्टूडेंट के पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ये तीन सब्जेक्ट्स होने चाहिए। स्टूडेंट पीसीएमबी भी ले सकता है। और अगर कोई स्टूडेंट है जिसने पीसीएम सब्जेक्ट लिया है और उसने अपनी ट्वेल्थ भी पास आउट कर ली है तो दोस्तों पीसीएम सब्जेक्ट लेने वाला स्टूडेंट भी फ्यूचर में pharmacist बन सकता है। तो दोस्तों साइंस की स्ट्रीम में एडमिशन लेने वाला हर प्रकार का स्टूडेंट pharmacist बन सकता है, लेकिन मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप पीसीबी सब्जेक्ट लें, क्योंकि बायोलॉजी के अंदर आपको बेसिक नॉलेज मिलेगी जिसके वजह से आपका जो बेस होगा वो स्ट्रांग रहेगा, जो आपको फ्यूचर में काफी हेल्प करेगा। तो दोस्तों आपको पीसीबी सब्जेक्ट्स के साथ ट्वेल्थ पास आउट करना है और ट्वेल्थ के अंदर आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंटेज होने चाहिए, यानी आपको पचास परसेंट से पास आउट करना है। ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद जैसे ही आपका रिजल्ट लगेगा, रिजल्ट लगने के बाद आपको नीट का फॉर्म फिलअप करना है। दोस्तों नीट एक एंट्रेंस एग्जाम है और ये एंट्रेंस एग्जाम देने की क्या जरूरत पड़ती है मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही दोस्तों आपका ट्वेल्थ पास आउट हो जाएगा उसके बाद आगे की पढ़ाई करने के लिए आपके पास एक मेडिकल कॉलेज होना चाहिए। तो दोस्तों एक मेडिकल कॉलेज के अंदर एडमिशन लेने के लिए आपको नीट की एंट्रेंस एग्जाम देनी होती है। नीट एंट्रेंस एग्जाम के अंदर आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के टॉपिक के ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो आपके टेंथ एंड ट्वेल्थ के सिलेबस के ऊपर ही होते हैं। लेकिन नीट एक एंट्रेंस एग्जाम है तो इसके अंदर जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो थोड़े घुमा फिरा कर पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आपको नीट के एग्जाम के लिए किसी अलग प्रकार से प्रिपरेशन नहीं करनी है, बस आपको अपना जो बेस है उसको स्ट्रांग बनाना है। और दोस्तों याद रहे कि नीट के एंट्रेंस एग्जाम के अंदर आपके जितने भी मार्क्स आएंगे उस मार्क्स के हिसाब से आपको कॉलेज मिलेगा। अगर दोस्तों आपके नीट एंट्रेंस एग्जाम के अंदर अच्छे मार्क्स आए तो दोस्तों आपको बड़ा कॉलेज मिलेगा, अदरवाइज आपको एक नॉर्मल कॉलेज मिल जाएगा। लेकिन नीट की एंट्रेंस एग्जाम देना आपको कंपलसरी है। तो दोस्तों एंट्रेंस एग्जाम देने के बाद आपके सामने कई प्रकार के ऑप्शंस आ जाएंगे। अगर आपको pharmacist बनना है तो उसके लिए आपको एक कोर्स सिलेक्ट करना पड़ेगा। आपके सामने कई सारे ऑप्शंस रहेंगे। पहला है डी फार्मा। डी फार्मा यानी डिप्लोमा इन pharmacy. और दोस्तों ये जो डिप्लोमा का कोर्स है वो दो साल का कोर्स रहेगा। सेकेंड जो कोर्स है वो है बैचलर ऑफ pharmacy यानी b pharma, और ये कोर्स दोस्तों फोर इयर्स का होता है। थर्ड दोस्तों ऑप्शन है आपके सामने बीपीटी का। बीपीटी यानी बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी, और ये कोर्स भी दोस्तों चार साल का होता है।
फोर्थ कोर्स है दोस्तों आपके सामने मास्टर ऑफ pharmacy. दोस्तों आपने बी फार्मा या फिर डी फार्मा का कोर्स कंप्लीट कर लिया है और दोस्तों आपको फ्यूचर में मास्टर डिग्री करनी है तो उसके लिए दोस्तों आप मास्टर ऑफ pharmacy यानी एम फार्मा का कोर्स कर सकते हो। ये दो साल का कोर्स है और ये कोर्स करने के लिए आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए pharmacy के अंदर, तभी दोस्तों आप मास्टर डिग्री कर सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं आपके नॉलेज के लिए बता देता हूँ और आपको पहले ही सतर्क कर देता हूँ कि किसी भी pharmacy कॉलेज के अंदर एडमिशन लेने से पहले ये जरूर पता करें कि जो आपका कॉलेज है pharmacy काउंसिल ऑफ इंडिया के जरिए रजिस्टर किया गया है, क्योंकि दोस्तों मार्केट में काफी ज्यादा फ्रॉड्स होने वाले कॉलेज भी है जो आपका पैसा और टाइम दोनों बर्बाद करके रखेंगे। इसलिए कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले pharmacy काउंसिलिंग ऑफ इंडिया के जरिए कॉलेज रजिस्टर है कि नहीं ये पता जरूर करवाइए, क्योंकि डिग्री होने के बाद अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट नहीं होगा तो दोस्तों आप फ्यूचर में ना जॉब कर पाओगे ना ही अपना बिजनेस कर पाओगे। तो इसलिए दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। और दोस्तों ये कोर्स कंप्लीट करने के लिए आपको लगभग अस्सी हजार रुपए से लेके तीन लाख रुपए तक का खर्च आएगा। इस कोर्स की जो भी फीस होगी वो कॉलेज टू कॉलेज वेरी करती है कि आप किस टाइप के कॉलेज के अंदर एडमिशन ले रहे हो। और दोस्तों अगर आपके पास इकट्ठा पैसा नहीं है तो दोस्तों कॉलेज आपको ईएमआई का ऑप्शन भी प्रोवाइड करा कर देगा। अभी दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि pharmacist बनने के बाद आप कहां-कहां पर काम कर सकते हो और pharmacist बनने के लिए कौन-कौन सी स्किल्स की जरूरत है। तो दोस्तों एक अच्छा pharmacist बनने के लिए आपके पास इंग्लिश की काफी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। डॉक्टर के द्वारा लिखे गए दवाइयों को आपको समझना आना चाहिए और डॉक्टर की हैंडराइटिंग भी आपको रीड करनी आनी चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों आपके पास दवाइयों का काफी अच्छा नॉलेज होना चाहिए और जिस स्टेट के अंदर आप जॉब कर रहे हो उस जगह की जो भी स्थानीय भाषा है वो आपको जरूर आनी चाहिए। एक pharmacist बनने के बाद आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर, नर्सिंग होम, स्वास्थ्य केंद्र, रक्षा मंत्रालय, स्वास्थ्य संबंधित सरकारी योजनाओं और इत्यादि विभागों के अंदर काम कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप प्राइवेट नर्सिंग होम के अंदर, प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर और क्लिनिक के अंदर भी काम कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको जॉब नहीं करनी है तो दोस्तों आप अपना खुद का मेडिकल स्टोर खोलकर अच्छी खासी कमाई कर सकते हो। इसके लिए आपको अपने जिले से या फिर सिटी से ड्रग लाइसेंस लेना होगा। और दोस्तों मेडिकल स्टोर ओपन करने के लिए लगभग 20 से 30 लाख रुपए तक का खर्च आएगा। अगर आपके पास इतने पैसे नहीं है तो दोस्तों आप नॉर्मल औषध केंद्र भी खोल सकते हो, जिसको ओपन करने के लिए आपको गवर्नमेंट के जरिए लोन भी दिया जाएगा।
अभी दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि एक pharmacist की सैलरी कितनी होती है। दोस्तों गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर एक pharmacist को कम सैलरी मिलती है, लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर pharmacist की सैलरी ज्यादा होती है। आपके नॉलेज के लिए बता देता हूँ कि एज अ फ्रेशर pharmacist को 12,000 से 15,000 रुपए की सैलरी दी जाती है। जैसे उसके पास एक से दो साल का एक्सपीरियंस आ जाएगा तो उसको 25 से 35,000 रुपीज तक की सैलरी दी जाती है। अगर दोस्तों उस पर्सन के पास हाई सैलरी स्किल्स है और दोस्तों उसके पास दवाइयों का अच्छा नॉलेज है तो दोस्तों वो अपने टैलेंट के मुताबिक तीस हजार से पैंतीस हजार रुपए की सैलरी ले सकता है महज दो साल के एक्सपीरियंस के बाद। और जैसे उस पर्सन के पास पांच साल का एक्सपीरियंस आएगा तो दोस्तों एक pharmacist साठ हजार रुपए से लेके अस्सी हजार रुपए तक की सैलरी भी ले सकता है और इससे ज्यादा की सैलरी भी वो ले सकता है, डिपेंड करता है कि वो कहाँ पर काम कर रहा है। अगर आपको अपने लाइफ में ढेर सारा पैसा कमाना है तो दोस्तों आप अपना 24 hours open medical store open कर सकते हो, जिसकी मदद से आप 10 से 20 लाख रुपए हर महीना कमा सकते हो। बस आपकी जो मेडिकल की लोकेशन है वो प्रॉपर हॉस्पिटल के सामने होनी चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको pharmacy के बारे में डिटेल में जानकारी मिल गई होगी। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें।